अगर हम सर्दियों की सब्ज़ी लगाना चाहते हैं तो सितंबर का महीना बहुत ही ख़ास महीना होता है। इस महीने में हमें बहुत कुछ ऐसे काम करना होते हैं जो कि हमें सर्दियों की सब्ज़ी लगाने के लिए ज़रूर करना चाहिए। तो अब सितंबर का महीना ख़त्म होने वाला है तो ज़्यादातर जगह पर पानी गिरना अब बंद हो गया है। तो सितंबर के महीने में हमें बहुत सारे ऐसे काम उन्हें करना ज़रूरी है। अगर उन्हें नहीं करेंगे तो हमें बाद में सर्दियों की सब्ज़ी लगाने में दिक्कत आ सकती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन से ऐसे ज़रूरी काम हमें सितंबर के महीने में पूरे कर लेना चाहिए ताकि हम सर्दियों में अच्छी सब्ज़ी उगा पाएँ। तो मैं अब अपने टेरेस गार्डन में बहुत सारे काम कर रही हूँ, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से हमें सर्दियों की सब्ज़ी लगाने की तैयारी करना है अभी सितंबर के महीने से। तो मेरा नाम है उर्मिला, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel village terrace garden में। अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। तो सबसे पहला जो हमारा काम है जिसे हमें कर लेना चाहिए वो है सूखी हुई बेल को हटाना, क्योंकि हम बरसात के समय में बहुत सारी बेल वाली सब्जियां लगाते हैं और अब बेल वाली सब्जियां बहुत सारी ख़राब भी हो रही है। तो यहाँ पर जो भी बेल वाली सब्जी लगी हुई थी, मैंने यहाँ पर गिलकी, खीरा और तोरई के पौधे लगाए थे, तो उन सभी पौधों को मैंने हटा दिया है। उनमें सब्जियां लग रही थी लेकिन थोड़ी-थोड़ी, तो इतनी थोड़ी सब्जी हमें नहीं चाहिए, इसलिए हमने इन्हें हटा दिया है। और अब मैं यहाँ पर एक जाल बनाने वाली हूँ रस्सियों का। ये वाला जाल बहुत साल पुराना है इसलिए ये टूट गया था। तो आपको सबसे पहले तो जो भी बेल सूख रही है उसे हटा देना है। और अगर आप जाल बनाना चाहते हैं, सर्दियों में भी बेल वाली सब्जी लगाना है, तो आप रस्सी से जाल बना सकते हैं। तो हम नारियल की रस्सी से बहुत अच्छा जाल बना सकते हैं और मैं जब यहाँ पर जाल बनाऊंगी तो आपके साथ वीडियो ज़रूर शेयर करूंगी। और यहाँ पर बेल वाली सब्जियाँ लग रही हैं जो अच्छे से ग्रो हो रही है, उन्हें मैंने अभी छोड़ दिया है। तो इतना सारा काम हमसे एकदम नहीं होगा, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके करेंगे तो हमें बीच-बीच में सब्जियां भी मिलती रहेगी और एकदम से हमारा गार्डन ख़त्म नहीं होगा। अगर हम एकदम सभी पौधे को हटा देंगे तो फिर हमें यहाँ से सब्जियां तोड़ने के लिए नहीं मिलेगी।
और जो भी पौधों में से बेल निकले, सूखे हुए पत्ते जो भी बेल पर लगे हुए हैं, उन्हें हमें तोड़ लेना है। और जो भी ये वेस्ट मटेरियल हमारे टेरेस का, तो इन्हें मैंने इकट्ठा करके रख लिया है। अब मैं धूप में इसे सुखाने के बाद जो हम सर्दियों की सब्जी लगाने के लिए Grow बैग भरेंगे मिट्टी से, तो उनमें मैं इन्हें नीचे की साइड डाल दूँगी, जिससे इनका खाद भी बन जाएगा और हमारा Grow बैग बहुत ही कम मिट्टी में भर जाएगा और हमारे छत पर ज़्यादा वजन भी नहीं होगा। और जो ये पौधे लगे हुए थे, उन Grow बैग की मिट्टी को हमें खाली ज़रूर करना है। अगर हम बिना मिट्टी को निकाले उन्हीं Grow बैग में हम बीज लगा देंगे तो हमारे बीज उग तो आएंगे लेकिन अच्छे से Grow नहीं करेंगे, क्योंकि मिट्टी के अंदर इन पौधों की बहुत सारी जड़ें रह जाती हैं, जिनसे मिट्टी बहुत ही कड़क हो जाती है और फिर नीचे जो नए पौधे होते हैं उनकी जड़ नहीं फैल पाती है। और मैं इस तरीके से वेस्ट मटेरियल डालती हूँ तो जब पौधा ख़त्म हो जाता है तो नीचे इनका खाद भी बन जाता है। उस खाद को भी मिट्टी में मिलाना बहुत ज़रूरी होता है। तो हमें सबसे पहले एक दो दिन मिट्टी को अच्छे से धूप में सुखाना है और जो भी इसमें इस तरीके से ये वेस्ट मटेरियल है जिनका खाद नहीं बना है, उन्हें हमें निकाल कर सुखाकर फिर हम इसे भी Grow बैग में डालने के लिए यूज करेंगे। तो मिट्टी अभी गीली है क्योंकि हमारे यहाँ बीच-बीच में कभी-कभी बारिश हो जाती है। तो अभी मैं इस मिट्टी को सुखाने के बाद इसमें ढेर सारा खाद मिलाने वाली हूँ। तो मिट्टी में खाद हम घर का ही मिला सकते हैं, हमें कोई भी चीज़ बाज़ार से ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ हमारे घर पर होती है, जैसे नीम के पत्ते, हल्दी पाउडर, चूना, राख और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं जिन्हें मैं इस मिट्टी में मिलाती हूँ और इस मिट्टी में उगाती हूँ मैं बहुत ही अच्छी और ढेर सारी सब्जियाँ। और जो भी हमारे पौधे पर सूखी हुई पत्तियाँ लगी हुई है उन्हें भी हमें हटा लेना है, क्योंकि ये अगर Grow बैग में जाकर सड़ती है तो फंगस हो जाता है। तो जो भी पत्तियाँ सूख रही है उन्हें मैंने, और अभी ही हमें ढेर सारे Grow बैग बनाकर रख लेना है। अगर आप घर पर बनाते हैं तो आपको अभी Grow बैग बना लेना है, क्योंकि बाद में बहुत सारा काम होता है। तो ये Grow बैग मैंने एक सीमेंट की बोरी से बनाया है और मैं अपने टेरेस गार्डन में जो भी सब्जियां लगाती हूँ इसी तरीके से घर पर बनाकर ही Grow बैग उनमें लगाती हूँ। अभी तक मैंने कोई भी Grow बैग नहीं ख़रीदा है और ये Grow बैग बहुत अच्छे होते हैं, फ्री में बन जाते हैं और ये एक सीज़न अच्छे से चल जाते हैं। और सभी बैगन के पौधे मैंने इस तरीके की बोरी में लगाए हैं और देखिए कितने अच्छे बैगन इनमें लग रहे हैं। Grow बैग बनाने के लिए हमें मजबूत बोरी लेना है ताकि वो थोड़े लंबे टाइम तक चल सके। तो मैं ज़्यादातर सीमेंट की बोरी के ही Grow बैग बनाती हूँ।
तो 12 इंच के Grow बैग में मैं मिर्च और बैगन लगाती हूँ और बेल वाली सब्ज़ी लगाने के लिए हमें बड़े साइज़ का Grow बैग बनाना होता है। और जो ये 12 इंच के Grow बैग होते हैं, एक सीमेंट की बोरी में दो Grow बैग आसानी से बन जाते हैं। अगर हमें बेल वाली सब्ज़ी के लिए बनाना है तो एक बोरी उसमें लग जाती है। और जो भी पौधे हमारे पुराने लग रहे हैं और उनमें अच्छे बैगन या मिर्च लग रही है और उनके Grow बैग ख़राब हो गए हैं तो उन्हें हमें अभी चेंज कर देना है, क्योंकि अभी ज़्यादा ठंड नहीं है तो हमारे पौधे ख़राब नहीं होंगे और अच्छे से दूसरे Grow बैग में सेट हो जाएँगे। तो देखिए, ये एक साल पुराना बैगन का पौधा है जो इस Grow बैग में लगा हुआ है और Grow बैग अब फट गया है, तो इसे भी हमें चेंज करना है। और इसमें देखिए कितने अच्छे बैगन लग रहे हैं। तो इसके लिए हमें नए Grow बैग में नीचे की तरफ जो भी हमारे पास सूखे हुए पत्ते हैं, किचन वेस्ट है, उन्हें डाल देना है और इस Grow बैग को इस तरीके से निकाल कर इसमें इस तरीके से लगा देना है। और जड़ों में से हमें मिट्टी नहीं निकालना है, नहीं तो हमारा पौधा ख़राब हो सकता है। तो मैंने बहुत सारे Grow बैग चेंज कर दिए हैं पौधे के, क्योंकि बैगन का पौधा हम एक बार लगा लेते हैं तो वे दो तीन साल तक चल जाते हैं। तो अभी इन सभी पौधों को एक साल से ज़्यादा हो गए हैं और बढ़िया तरीके से इनमें बैगन लग रहे हैं, इसलिए मैंने इन्हें अभी रख रखा है। और अगर आपके पौधे ख़राब हो गए हैं तो उन्हें आप हटा भी सकते हैं। और जो पौधे आप रखना चाहते हैं उनमें कोई भी बीमारी या पत्ते पीले हो रहे हैं, मिर्च के पौधे में इस तरीके से पत्तियाँ सुखड़ जाती है तो उन्हें आपको हटा देना है, क्योंकि ये बहुत ही ख़राब बीमारी होती है जिनमें हमारे मिर्च के पौधे की पत्तियाँ इस तरीके से मुड़ जाती है और मिर्च भी नहीं लगती है। तो इसके लिए हमें इस पर राख छिड़क सकते हैं, जिससे ये बीमारी हमारे गार्डन में नहीं आएगी। अगर लग गई है तो इस तरीके से हमें इन सभी पत्तों को हटा देना है। और जो हमारे पौधे लगे हुए हैं जिन्हें हम रखना चाहते हैं, उनके Grow बैग में मिट्टी बारिश की वजह से पत्थर की तरह जम जाती है, तो हमें उन Grow बैग की गुड़ाई हर पंद्रह दिन में करना है। और जो पौधे लगे हुए हैं उनमें हमें गोबर की खाद हर महीने में एक बार ज़रूर डालना है, जिससे बहुत अच्छी उनमें सब्जियां लगती रहेगी। और देखिए यहाँ पर ये Grow बैग है जिसमें मैंने वेस्ट मटेरियल डाल दिया है। जितना भी वेस्ट मटेरियल डाला है अगर हम एकदम से इसे भर के पौधे लगा देते हैं तो मिट्टी नीचे चली जाती है, इसलिए मैंने इसे पहले ही भर के रख दिया है ताकि जितना इसे नीचे जाना होगा ये चला जाएगा और ऊपर से हम मिट्टी डालेंगे तो मिट्टी नीचे नहीं जाएगी। फिर मैं इसमें पौधा लगाऊंगी। और अभी आप चाहें तो बीज को लगाकर पौधे तैयार कर सकते हैं अगर आपके पास ग्रो बैग खाली नहीं है तो। यहाँ पर मैंने टमाटर के बहुत सारे पौधे तैयार कर रखे हैं और मैंने ग्रो बैग भी तैयार कर लिया है। तो मिट्टी में मैं खाद मिलाकर बहुत जल्द टमाटर के पौधे अपने टेरेस गार्डन में लगाने वाली हूँ। जो बारिश में हमने भिंडी के पौधे लगाए थे वो बहुत ही लंबे हो रहे हैं। अगर आप उन्हें रखना चाहते हैं तो उनको कट कर सकते हैं बीच में से, क्योंकि नीचे से इनमें साइड ब्रांच आएंगी तो उनमें कुछ भिंडियाँ लग सकती है। तो मैंने कुछ भिंडी के पौधे की कटिंग कर दी है और बाकी जो पौधे मुझे लग रहे हैं कि नहीं चाहिए उन्हें मैंने हटा दिए हैं, क्योंकि अब उनमें अच्छी सब्जियां नहीं लगेगी, कुछ ही सब्जियां लगेगी। इसलिए हम अगर उनसे सब्जियां लेने के लिए उन्हें रखेंगे तो हमारी तो हम सर्दियों की सब्जी लगाने के लिए लेट हो जाएंगे। तो जिनकी स्थिति बहुत ख़राब हो गई है उन पौधों को आप हटा सकते हैं। और अब हमें हमारे गार्डन की बहुत अच्छे से सफाई कर लेना है, मतलब कि अच्छे से ग्रो बैग को हटाकर उसके नीचे जो भी मिट्टी जमी हुई है उसे निकाल लेना है, क्योंकि बारिश के मौसम में हमारे ग्रो बैग से बहुत सारी मिट्टी बाहर निकलकर बह जाती है। तो वैसे तो हम रोज़ झाड़ू लगाते हैं लेकिन ग्रो बैग के नीचे हम नहीं लगा पाते हैं। तो अभी सही मौसम है, हम गार्डन की सफाई भी कर सकते हैं और जो भी वेस्ट निकलेगा उसे फिर हम ग्रो बैग में भर देंगे। तो अभी मेरे टेरेस गार्डन में बारिश की बहुत सारी सब्जियां लगी हुई है और ढेर सारे बैगन लगे हुए हैं और मैंने सर्दियों के लिए भी सब्जी लगाना शुरू कर दी है। हमें एकदम से सभी पौधे नहीं हटाने हैं, क्योंकि अगर हम सभी पौधों को हटा देंगे तो फिर हमें सब्जियां नहीं मिलेगी। अगर आप अपने छत से लगातार सब्जियां लेना चाहते हैं तो थोड़े-थोड़े पौधे करके हटाएं। आपको लगे कि हाँ, इसमें अब सब्जियां नहीं लगेगी तो उसे हमें हटा देना है। तो इस तरीके से आपको ये सभी काम अभी से करना शुरू कर देना चाहिए, तभी आप सर्दियों में अच्छी सब्जियां उगा पाएंगे। अगर आपके ग्रो बैग खाली नहीं हो रहे हैं और आपके पौधों में अच्छी सब्जियां लगी हुई हैं तो आप या तो ग्रो बैग बना सकते हैं या आप छोटी-छोटी पॉलीथीन में बीज लगा दीजिए, जिससे पौधे तो तैयार हो ही जाएंगे। जब आपका ग्रो बैग खाली हो जाए तो फिर आप डायरेक्ट उसमें पौधे लगा सकते हैं। इससे आप सर्दियों की सब्जी लगाने के लिए लेट नहीं होंगे।
तो अभी मेरे टेरेस गार्डन में यही सब काम चल रहा है। जितनी भी बेल वाली सब्जियां थी उन्हें हटा दिए हैं और Grow बैग की मिट्टी खाली करके धूप में सुखाने के लिए डाल दी है। और मैं अब बना रही हूँ ढेर सारे Grow बैग सभी तरह की सब्जी लगाने के लिए। तो सर्दियों के मौसम में हम ढेर सारी सब्जियां लगाते हैं, जैसे गोभी, टमाटर, मेथी, धनिया, पालक और मूली। तो मूली के लिए हमें गहरा Grow बैग बनाना है। तो सभी तरह के Grow बैग मैं बनाने वाली हूँ। और अगर आप भी बनाना चाहते हैं Grow बैग या रस्सियों का जाल बनाना चाहते हैं बेल वाली सब्जियों के लिए, तो ये सभी वीडियो मेरे चैनल पर पहले से ही अपलोड है। आप चाहें तो उन वीडियो को देखकर इस तरीके से फ्री में ही अपने घर पर इन सभी चीज़ों को बना सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।